नमस्कार दोस्तों नव भरती परिवार में आप सबका स्वागत है आज हम ओठारी आयोग की सिक्षा के राश्टी उद्दिश्यों और पंचम की कारिक्राम और ओठारी आयोग के उद्दिश्यों के बारे में चर्चा करेंगे बच्चों पिछले वीडियो में आपने देखा था ओठारी शिक्षा आयोग जो की 1964 में आया और 29 जून 1966 को जिसने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की जिसके अध्यक्ष दोलत सिंग कोठारी थे कौन थे दोलत सिंग कोठारी जिसके अध्यक्ष पे इसी लिए इस सिक्षा आयोग का नाम सिक्षा आयोग उन्निस सो चासर का नाम कोठारी सिक्षा आयोग के नाम से भी जाना गया था तो ओठारी सिक्षा आयोग ने हमारे देश की परंप्रागत सिक्षा प्रणागी में आमूर चूल परिवर्तन करने के लिए रहन सैन के इस्तर को बढ़ाने के लिए भारत में ओध्योगित विकास के लिए आय की विशंता को कम करने के लिए कई ऐसी प्रॉबलम हमारे भारत के सामने थी उन समश्याओं से निजात पाने के लिए ओठारी सिक्षा आयोग में कई सुझाओ दी कोथारी सिक्षा आयोग के पंच मुखी कारिक्रम है और इसी पंच मुखी कारिक्रम के कारण कोथारी आयोग को सिक्षा का विश्वकोष भी कहा जाता है इसको कोथारी सिक्षा आयोग को सिक्षा के लास्टिय उद्दिश इन्हों ने दिये जिसको हम कोथारी आयोग के पंच मुखी कारिक्रमों के नाम से जिसको जाना जाता है इस पंच मुखी कारिक्रमों में पहला है सिक्षा द्वारा उत्पादन में व्रत्ति का मतलब यहां परवच्चु यह है कि परम्रागत सिक्षा प्रणाली कुछ लोगों तक ही सिमित थी लेकिन कोथारी सिक्षा आयोग का प्रमुक लक्षे यह था कि सिक्षा को आम आदमी तक पहुचाना सबी बाल्यों को सिक्षा उप्लब्द करवाना ताकि उत्पादन में क्या हो सके व्रत्ति हो सके लोगों का विकास हो सके बालक का सरवंगें विकास हो सके इसी लिए ओठारी सिक्षा आयोग का पहला कारिक्रम था सिक्षा द्वारा उत्पादन में व्रद्धी करना हूँ दूसरा है सामाजी एवं राश्किय एकता का विकास आप सब चालते हो उस समय हमारे दिस में उत्तर भारत वे दक्षिनी भारत वे कई राज्ये ऐसे थे जहां पर छेत्री भाशाओं का प्रभुत्वत लगातार बढ़ता जा रहा था और छेत्रिय विबिनता ने छेत्र वाद की समश्या को पैदा कर दिया था हर राज्ये अपने यहां अलग सिक्षानीती लागू करने की भोड में लगा हुआ था तो एक ऐसी सिक्षा पद्दती कोठारी आयोग देना चाता था जिससे सामाजिक और राष्टी एक्दा का क्या हो सके विकास हो सके और इसी राष्टी एक्दा का विकास करने के लिए ओठारी साथ सिक्षा आयोग ने समान सिक्षा प्रणाली लागू की 10 प्लस 2 प्लस 3 की व्यवस्ता समस्त भारत में लागू की ताकि राष्टी एक्दा का विकास हो सके 10 प्लस 2 प्लस 3 की कॉमन सिक्षा प्राली लागू करने के पीछे ये था कि सिक्षा के द्वारा सामाजिक और राष्ट्री एक्ता का विकास किया जा सके तो पहला है सिक्षा द्वारा उत्पादन में व्रद्धी की जाए दूसरा सामाजी एवं राष्ट्य एक्ता का विकास करना सिक्षा का प्रमु उद्धिश्य होना चाहिए ये कोठारी सिक्षा आयोग ने कहा जिसने सिक्षा के राष्ट्य उद्धिश्य बताए जिनको पंच मुखी कारिक्नम के नाम से भी जाना जाता है फिर आता है सिक्षा द्वारा प्रजातंत्र की सुदर्ता आप जानते हो प्रजातंत्र कहता है अवसरों में समानता अवसरों में समानता कानून की द्रश्की में समानता और तो ये सिक्षा द्वारा ही प्राप्त किया जा सकता है अगर हम बच्चे को सैक्षिक अवसर प्रदान करेंगे, जो पिछले हुए आदिवासी इलाखों से अगर बच्चे आये हुए हैं, उनके सिक्षन सुल्ख में कमी करेंगे, जो बच्चा उच्छ सिक्षा प्राप्त करना चाहता है, उनके लिए छात्रवती योजना प्रारम क करेंगे, पाटे कुस्त के उपलग्द करवाएंगे, उच इस्तर पर विश्वित ज्यालों में, उस्तक बहनकों की इस्तापना होगी, तो क्या होगा? सिक्षा द्वारा प्रजातंत्र की सुद्धरता होगी, बच्चा अगर सिक्षित होगा, वो जागरूप होगा, राजन सिक्षिती में भाणिदारी लेने लग जाएगा, अच्छा और बुए के बीज में डिफ्रेंस करने लग जाएगा, आम आत्मी जब सिक्षित होगा, जागरूप होगा, तो हमारे प्रजातंत्र में जो प्रतिनी जी जुने जाएंगे, वो भी अच्चे लोग आएंगे, सि सिक्षित होंगे और प्रजातंत्र को सुद्धड का प्रधान करेंगे, फिर है सिक्षा द्वारा आधूनी की करन की प्रतियां में तेजी, आप सब को पता है कि कोठारी सिक्षा आयोग ने विज्ञान में गणित की सिक्षा पर जोग दिया, और कहा कि मा इस्कूली इस तर इन विश्व की सिक्षा बच्चों को उपलब्द करवाई जानी चाहिए, विज्ञान और गणित की सिक्षा पर सबसे ज़्यादा जूटिया, अनुसंधानों पर की विश्व इद्याले इस तर पर अनुसंधान कालिये करवाए जानी चाहिए, और बच्चे जो की धेश्यों में अध्यान कराने के लिए चात्त्यवतिय कटाने चाहिए लिए क्योंकि हम This semester क्रेंद्ध करने के लिए और्वेज्ञानिक अनुसंदान करने के लिए विज्ञान के प्रती बच्चों की रूची का होना बहुत ही आवश्यक है फिर आता है सिक्षा ग्वारा सामाजिक नैतिक आध्यात्मिक मुल्यों का विकास करके चरिक्त्र निमान करना कोठारी सिक्षा आयोग ने कहा कि सिक्षा में मुल्यों की सिक्षा दी जाने चाहिए आध्यात्मिक्ता की सिक्षा दी जाने चाहिए सामाजिक सिक्षा दी जाने चाहिए ताकि बालक का चरिक्त्र निमान हो क्योंकि जब बच्चे का चरिक निर्मार होगा तब वही बच्चा देश विकास में अपना योगदान कर सकता है, राश्टिय एक्ता का विकास कर सकता है, प्रजातंत्र को सुदड़ कर सकता है तो ये पांच रुखी का इक्रम कोठाली आयों ने दिये, पहला सिक्षा द्वारा उत्पादन में व्रद्धी, दूसरा सिक्षा द्वारा सामाजिक एवं राश्टिय एक्ता का विकास, तीसरा सिक्षा द्वारा प्रजातंत्र की सुदड़ता, चौथा सिक्षा द्वारा आ विकास करके चरित्र का निर्मान करना ये ही कोठारी सिक्षा आयोग के पंचुन की कारिप्रम थे अब कोठारी सिक्षा आयोग के उद्धिश्य क्या थे कि कोठारी सिक्षा आयोग क्या चाहता था कि हमारा देश कैसा हो तो कोठारी सिक्षा आयोग का कहना था कि हमारे देश म शथी कि राश्ट्रिक दोनी कि निर्मान करने के लिए कि प्रठाइमेरी इस तरफ 3 साल होना चाहिए और प्रात्मिक जो है हो चैसे 12 साल तर प्रात्मिक शिक्षा बच्चे को भूंधी चाहिए तो प्री प्राइमेरी प्राइमेरी जो आप प्रथम क्लास में बच्चा जब एड्मिशन लेगा तो छटी क्लास छे भर्ष का पुन होने पर ही उसको प्रथम कक्षा में एड्मिशन मिलना चाहिए ये ओठारी सिक्षा आयोग के परामर्स ते ओठारी सिक्षा आयोग ने ही कहा कि हमारे देश में प्री-प्राइमेरी स्पूल के जो बच्चे हैं उनको मात्र भाषा में सिक्षा अकलब्द करवानी चाहिए और विश्विध्याले इस्तर पर हिंदी और अंग्रेजी सिक्षा के बालक को अध्यान कर वाया जाना चाहिए ये ओठारी सिक्षा आयों होने कहा हूँ, ओठारी सिक्षा आयों कहला है कि नवीन आवशक्ताओं को ध्यान में रखते हूँ, आप जानते हैं कि परंप्रागत सिक्षा प्रणाली दिग्रीदारी होने के बावजूद भी रोजगार नहीं दे पा रही थी, व्यवसाय नहीं दे पा रही थी, लोगों की विशमता को कम नहीं कर पा रही थी, लोगों की आपांचाओं को पूरा नहीं कर पा रही थी, तो ऐसी सिक्षा प्रणाली का विकास करना था, जो लोगों को रोजगार दे सके, उनके रहन सहन को अच्छा कर सके, आय की विशमता को घटा सके, सा प्रजातंत्र की इस्तापना करनी है तो देश में सामाजिक समानता इस्तापिक करनी पड़ेगी आयती विशंता को कम करना पड़ेगा समान सिक्षन व्यवस्ता इस्तापिक करनी होगी जो भाषाई की जो समश्याए हैं जैसे हिंदी भाषा का विकास नहीं हो पा रहा है छेत्री भाषाउं का अब ग्युद्य नहीं हो पा रहा है तो इन समश्याओं से निजात आने के इसी सिक्षा बच्चों को उपलब्द करवानी पड़ेगी ऐसा उठारी सिक्षा आयो कहता है निर्धंता का अनुमोलन है आप सब जानते हो अगर बच्चे को स्कूली इस्तरपरी व्यावसाइप प्रसिक्षन दिया जाएगा हस्त कोशर प्रसिक्षन दिया जाएगा कारि इसकी सिक्षा पर जादा जोड दे रहे है तो उससी क्या होगा गरीबी दूर होगी निर्धंता का उनुमोलन होगा क्योंकि अगर इन्सान ओशल्ट से जूगत होगा तो वो किसी भी रोजगार हुटारी में लग जाएगा अगर इन्सान को रोजगार मिल जाएगा तो निर्धन्ता अपने हाँ क्या हो जाएगी दूर हो जाएगी गरीबी दूर हो जाएगी तो निर्धन्ता का ऐसी सिक्षा करना ताकि निर्धन्ता का क्या हो जाए उन्मूलन हो जाए ऐसा ओठाली सिक्षा आयोग कहता है उसके बाद आता है ओध्योगिक विकास देखो इस पूली इस्तर पर ही विज्ञान की सिक्षा दी जाएगी, विश्विद्याले इस्तर पर अनेक शोद काले किये जाएगे, तो क्या होगा, देश का उद्यो की को विकास होगा, तो देश का उद्यो की विकास करना है, तो ऐसी सिक्षा प्रणाली अपनानी होगी, ताकि दे अगर आयती विशमता होगी अगर निरक्षर्टा होगी तो आप अच्छा जीवन नहीं कर सकते अगर इस्तरियों को अच्छी सिख्षा दी जाए इस्तरियों को पुरुशों के समान माना जाएगा तो उनका जीवन इस्तर अच्छा होगा लड़कियों को विशेश कारिक्रम करवाय जाएगे उनको व्यावसाइप पॉर्स करवाय जाएगा, तो उनकी इंकम आएगी और जब आएगी तो अपने आप जीवन इसतर क्या हो, बढ़े है इसलिए कोठारी सिक्षा आयोग में कहा कि अगर जीवन इसतर को सुदानना है, तो सिख्षा के चित्र में व्यावसाईग सिख्षा पर जोर देना पड़ेगा विज्यान वें और द्योखित विस्तार पर जोर। से शिक्त किया जाए तो आगे आने वाले समय में हमारे देश में विज्ञान प्राद्योगी की का विकास होगा और देश का अध्योगी की विस्तार होगा क्यों कि आए बढ़ेगी रोजगार मिलेगा आए बढ़ेगी आए बढ़ेगी व्यक्ति की आए बढ़ेगी राश्य की आए बढ़ेगी तो इससे क्या होगा इससे होगा विज्ञान वे ओध्यों की विस्तार पर जोर दिया गया और साफ का है इसकूली इसतर पर विज्ञान सिक्षा दी जाएगी माध्यमी इस तर पर विज्ञान वेगनिक की सिक्षा पर जोड़ दिया गया विज्ञान वेगनिक की सिक्षा के लिए सिक्षन सामगरी बच्चों को प्लब्द करवाई जाए इस पर उठारी सिक्षा आयों ने जोड़ दिया देश में समाजवाद की स् कर देंगे संहाज वाद का नारा देने वालेसे पंडित नहरू यह उसा तक्राइव कर थी से आयोका कि मैं एक ऐसी पद्दती दे रहा हूं, मैं एक ऐसा शिक्षा क्रदान कर रहा हूं, जिसके द्वारा देश में समाज बात की, स्थापना होगी, ऐसा मानना था, art. correct. आयोका, आधुनिक व्यग्यानी और विदिया, अब जो भी सिक्षा प्रदान की जाए वो पाठे पुस्तकों में बदलाव किया जाए पुस्तके जो हो वो आधुनिक वैज्ञानिक विध्यों पर आधारित होनी चाहिए ये उठाली सिक्षा आयोग के प्रमुक उब्दिशों में सामिल था और सिक्षा ऐसी दी जाए जिसमें बच्चे को स्वतंत्रता, समानता और न्याय पर आधारित समाज की अगर स्तापना करनी है तो बच्चों को ऐसी सिक्षा उफलग्द करवानी पड़ेगी ऐसा कोठारी सिक्षा आयोग का मानना था तो पोठारी सिक्षा आयोग के उद्दिशों में पहला है एक राष्टे प्रणाली का विकास करना नवीन आवश्यक्ताओं को ध्यान में रखते हुए सिक्षा प्रणाली का विकास करना धरम निर्पेक्ष जनतंत्र की इस्कापना करना निर्धनता का उनुमूलन करना देश का उद्योगिक विकास करना तर्ग संगत जीवन व्यापन इस्तर की प्राप्ती करना अच्छा वेहन सेहन इस्तर प्राप्त करना लाइफ स्टाइल को अच्छा करना विज्ञान वै उध्योगिक विस्तार पर जोड दिया जाएगा देश में समाजवात की इस्तापना कैसे हो आदुनिक वैज्ञानिक और विधिक ज्यान पर जोड और स्वतंदरता, समानता और न्याय पर आधारिक समाज की अगर इस्तापना करनी है तो ये कोठारी आयोग के प्रमुक उद्धिशों में शामिल था और इहीं उद्धिशों को धान में रखते वे कोठारी सिक्षा आयोग ने अनेक सुझाओ भी दिये जो मैंने आपको वीडियो में बताया था उटारी सिक्षा आयोग में का माध्यमिं इस्तरपर बच्चों को व्यावसाई सिक्षा दी जानी चाहिए इस्तरियों के लिए अलग से विसिष्ट प्रसिक्षन सेंटर होने चाहिए इस्त्रियों और महिलाओं के लिए महिलाओं और बालिकाओं के लिए इस्त्री सिक्षा को बढ़ावा देने के लिए अलग से आवाशी विध्याले होने चाहिए पिछड़े इलाखों में अलग से आवाशी विध्याले होने चाहिए और महिला और बालकों के साथ अगर इसी भी प्रकार का कोई दुर्व्यवार होता है तो उनके लिए अलग से विभाग होना चाहिए इस्त्री और पुरुष को समान स्विकार किया जाना चाहिए इसके अलावा ओठारी सिक्षा आयोग ने सुझाव दिया कि जो पिछड़े और आधिवासी लागों के जो बच्चे हैं उनके लिए आवाशी विद्याले होने चाहिए निशुल्ग विद्याले स्विदा होनी चाहिए विद्याले की जो अधिगम सामगरी है वो बच्चे को प्लब्द करवाई जानी चाहिए इसके अलावा आपके अपंग बार्कों की सिक्षा के लिए भी आपकी ओठारी आयोग ने सुझाव दिया कोठारी आयोग ने कहा कि 1986 तक जो हमारे अपंग बच्चे हैं उन बच्चों को 5% जो है बच्चे जो है उनके लिए अलग से विद्याले स्तापिक किया जाए अलग से उनको सिक्षा प्रदान की जाए ये कोठारी सिक्षा आयोग और जब वो पूर्ण रूप से अगर इस बन जाए कि सामान्य विद्यालों में बेजा जा सकता है तो उन बच्चों को सामान्य विद्यालों में बेजा जाना चाहिए ये कोठारी सिक्षा आयोग ने कहा बच्चों तो कोठारी आयोग ने इनी उद्देश्यों और इनी कारिक्रमों को ज्यान में रखते हुए अलग प्रात्मिक और उच्छ प्रात्मिक विद्याले 6-8 तक उच्छ प्रात्मिक होंगे और प्रात्मिक तक विद्याले प्रात्मिक विद्याले के सुनेडी में आएंगे ये सब कोठावी आयोग के प्रमुक सुझाओते बच्छों इसी कोठावी सिक्षा आयोग के सुझाओं को स्विकार करने उपते हुए पहली जो राश्टे लिती बनी बच्छों उसी को बोलते हैं क्या राष्के सुक्षा नीती 1968 इसी राष्के सुक्षा नीती के जिन जिन तत्वों को स्विकार किया गया है कुनी तवत्वों को दूसरी सिक्षा निती बनी 1986 में, NPE 1986, NPE 1986 में 1968 की राश्च्टी निती के तव्डवों को अपनाया गया और जो पौधारी सिक्षा आयोग में सुझाव तो दिये गए, लेकिन पौधारी सिक्षा आयोग में किस प्रकार उनको क्रियांदित करना है, किस प्रकार उग्द्यूगी विकास होगा, किस प्रकार एकता इस्ताफित होगी, किस प्रकार प्रजातंत्र इस्ताफित होगा, ये सब नहीं बताया था तो 1986 की जो राष्टी सिक्षा नीती आई, उसमें 1968 की नीतियों को किस प्रकार प्रियांदित किया जो सकता है, उन सब के बारे में सुझाव देने वाली जो नेक्स नीती हम पढ़ेंगे बच्चों, वो है राष्टी सिक्षा नीती 1986 तो rाष्टी शिक्षा नीती 1996 हम नैक्स वीडियों में पढ़ेंगे, मैंने आपको ओठारी सिक्षा आयोग के बारे में उनके सुझाव के बारे में ओठारी सिक्षा ने सैक्षिक अवसोरों की समानता इस्तापित करने के लिए कौन-कौन से सुझाव दिये, राष्टी एक जैसे कि कोठारी सिख्षा आयोग में ये सूजाव दिया था कि यि इन्डर सरकार को अपने बजट का 6% जो है सिख्षा पर खर्च करना चाहिए। केंडर सरकार और राज्य सरकार को विश्विध्याल अनुदान आयोग को क्या देना चाहिए। इन सब चीजों के बारे में भी कोठारी सिक्षा आयोग नहीं बताया था इन सब चीजों के बारे में हमने डिस्कस किया आप चाते हैं मैं इसी तरह से आपके लिए वीडियो बनाऊं तो आप मेरे बोर पर लिखेवे नोडस को कॉपी में लोड डाउन करें मेरे वीडियो को पूरा देखें सुनें समझें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करें लाइक कीजिए शेयर कीजिए जितने ज़्यादा लोगों तक आप पहुंचा सकें वीडियो को फैलाए ताकि मैं आपके लिए वीडियो बनाती रहूं और आप नव बाती स्टडिस सरकल चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवां